हेलो दोस्तों, कैसे हैं आप सब? I hope आप सब बहुत अच्छे हैं। तो आज मैं आप जिस टॉपिक के बारे में आपसे बात करने वाली हूँ, आज का टॉपिक बहुत ही इंटरेस्टिंग है। तो चलिए वीडियो स्टार्ट करते हैं। वीडियो स्टार्ट करने से पहले आप सबसे एक छोटी सी रिक्वेस्ट है, अगर आपने अब तक मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है, बिना सब्सक्राइब किए चैनल को देख रहे हो तो प्लीज़ रेड कलर के सब्सक्राइब के बटन को प्रेस कीजिए और ऑल नोटिफिकेशन ऑन करके मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए, जिससे आप मेरी फैमिली का हिस्सा बन जाएँगे। और साथ ही साथ वीडियो पसंद आ रही है ना तो लाइक कीजिए, शेयर करें और जितना हो सके मुझे कमेंट करके बताइए कि
कि आज का वीडियो आपके लिए कितना हेल्पफुल रहा है और यूज़फुल रहा है। तो चलिए आज की टॉपिक की तरफ बात करेंगे। सर में जू होना एक बहुत ही आम समस्या है, जो एक से दूसरे इंसान में कंघी, टोपी, तौलिए, कपड़े या बहुत सारी चीज़ों के माध्यम से यहाँ से वहाँ ट्रांसफ़र होते रहते हैं। स्पेशली ये बच्चों में ये प्रॉब्लम सबसे ज़्यादा देखने को मिलती है क्योंकि वो स्कूल आते जाते हैं और स्कूल आते जाते वक्त क्या होता है, फ्रेंड्स के साथ हेड टू हेड टच करते हैं, तो उस टाइम ये समस्या बहुत ज़्यादा बढ़ जाती है। और एक बार जब lice आ जाते हैं ना, तो lice जो है अपना eggs छोड़ जाते हैं। eggs छोड़ने के बाद वो इतने हार्डली हेयर को ग्रिप कर लेते हैं कि वो फिर आप कितनी भी कंघी कीजिए वो बिल्कुल रिमूव नहीं होते। उससे बच्चे बहुत ज़्यादा परेशान हो जाते हैं, चिड़चिड़े हो जाते हैं और इस तरीके से बच्चों के हेयर का ग्रोथ रुक जाता है, हेयर पूरी ख़राब हो जाती है, जो दिखने में तो अच्छी नहीं लगती लेकिन बच्चे अंदर ही अंदर से बहुत ज़्यादा इरिटेट हो जाते हैं। तो इस वजह से हम भी बहुत ज़्यादा परेशान हो जाते हैं, कंसर्न हो जाते हैं हम पेरेंट्स कि हम क्या करें।
तो आज जिस प्रोडक्ट के बारे में मैं आपसे बात करने वाली हूँ वो है hair sheild. यह है hair sheild जो विंग्स ब्रांड का आता है, बहुत ही मज़ेदार है।
ये हेयर एंड शील्ड का वॉश क्रीम जो है ये वन वॉश में ही जू अंडों को बिल्कुल साफ़ कर देता है। इसमें है गुलदाउदी, रीठा और शिकाकाई, जो बालों को लंबा और स्वस्थ बनाने का क्लेम करता है। ये तो पता नहीं कि ये कितना सही है और कितना गलत, लेकिन हाँ ये हंड्रेड परसेंट जुओं को साफ़ करने में हेल्प करेगा, ये तो मैंने देख लिया है, इसीलिए ये आपके साथ शेयर कर रही। पूरे एक साल से मैं इस चीज़ की तलाश कर रही थी ऑनलाइन ऑफलाइन, लेकिन मुझे कहीं भी ये चीज़ नहीं मिल रहा था। तो फाइनली मुझे हेयर एंड शील्ड का ये क्रीम मिला जो बहुत ही Effective है।
तो फाइनली ये प्रोडक्ट इस्तेमाल करने के बाद इसका इतना अच्छा रिज़ल्ट आया है ना, तो <laughs> रिज़ल्ट से खुश होकर मैंने सोचा क्यों ना आपके साथ इस चीज़ को शेयर करूँ। आप में से भी बहुत सारे ऐसे पेरेंट्स होंगे जो ये प्रॉब्लम को फेस कर रहे होंगे। अगर आप भी ये फेस कर रहे हो तो एक बार इस क्रीम को ज़रूर परचेज़ कीजिए। परचेज़ करने का जो लिंक है मैं नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में ऐड कर दूँगी, आप वहाँ से परचेज़ कर सकते हैं। अमेज़न, फ्लिपकार्ट, हर एक जगह आपको ये मिल जाएगा। आई थिंक ऑफलाइन मिलना ये थोड़ा मुश्किल रहेगा आपके लिए, पर ऑनलाइन आपको इजीली मिल जाएंगी। तो आप सिक्स से एट पैकेट ख़रीद सकते हो, आपको उससे कम में नहीं मिलेगा ये।
इसका प्राइस बिल्कुल बहुत ही अच्छा है, ज़्यादा एक्सपेंसिव नहीं है, बहुत अच्छा काम करता है, जिससे मुझे ऐसा लगता है कि जितनी इसकी प्राइस है ना उस हिसाब से ही बहुत बेटर काम करती है। तो इसको अप्लाई करने का तरीका बहुत आसान है, तो चलिए मैं आपको बता देती हूँ आप इसका यूज़ कैसे कर सकते हैं। वैसे तो जब आप ये परचेस करेंगे ना तो इसके पैकेट में एक पेपर आई रहेंगी, उस पेपर में आपको बताया रहेगा कि how to use, लेकिन फिर भी मैं आपको बहुत ही ईजी तरीके से बता देती हूँ। पहले आप shampoo कंडीशनर कर लीजिए, अपने हेयर को जैसे नॉर्मल वॉश करते हो उसी तरीके से नॉर्मल वॉश कर लीजिए। वॉश करने के तुरंत बाद आप इस cream को लीजिए। cream को लेने के बाद अपने हेयर और scalp पे अच्छे तरीके से अप्लाई कर लीजिए। अप्लाई करने के बाद उसे पाँच से सात मिनट के लिए यूँ ही छोड़ दीजिए। उस बीच अप्लाई करते वक्त अपने हाथों पे ग्लव्स ज़रूर लेना है, क्योंकि ये केमिकल वाली है तो इसके कोई ना कोई प्रॉब्लम हो सकते हैं। लेकिन वैसे मुझे <laughs> ऐसा कोई प्रॉब्लम फेस नहीं हुआ है और ना ही मुझे ऐसा लगा कि ऐसा हो सकता है, बट आपको अपनी सेफ्टी रखनी चाहिए। मिनट के बाद अपने हेयर को अच्छी तरीके से पानी से वॉश कर लीजिए, नॉर्मल वाटर से। तो काफ़ी लोगों का सवाल होगा कि इस cream को अप्लाई करने के बाद हेयर फॉल कॉमन है, तो बिल्कुल इसमें हेयर फॉल नहीं होती है। मैंने लगाया था, बिल्कुल हेयर फॉल नहीं है। जब आप हेयर को अच्छे तरीके से वॉश कर लेते हो, वॉश करने के तुरंत बाद जब आपके हेयर गीले होंगे ना, उसी सिचुएशन में आपको टावल से हल्का सा रफ कर लेना है और उन्हें है ना वो उलझने रिमूव करनी है। रिमूव करने के बाद इसका जो कोम आता है ना, वो जो lice वाली, इस तरह का जो कोम आता है ना, इस तरह का कोम आता है ना, इसकी हेल्प से आपको scalp से लेकर एंड तक आपको इस कोम से अच्छी तरीके से खींच के ज़ोर से कोम करना है। आप जितनी ज़ोर से कोम करेंगे ना, वो जितने eggs हैं वो सब इस कोम्स में निकल के बाहर आ जाएंगे। फिर आप इसे अच्छी तरीके से साफ़ कीजिए। साफ़ करने के बाद फिर से इसी कोम से हेयर को अच्छी तरीके से छोटे-छोटे पार्ट्स में डिवाइड करके आप अच्छे से कोम कीजिए, तो जितने lice eggs हैं ना सब रिमूव हो जाएंगे। लेकिन याद रखना है कि जब आपके हेयर गीले हैं ना तभी आपको ये काम करना है। अगर हेयर एक बार ड्राई हो जाएंगे ना तो ड्राई होने के बाद आप इस कोम से कितना भी कोम कीजिए वो lice और eggs बिल्कुल रिमूव नहीं होंगे, बहुत मुश्किल हो जाएंगी। तो हो सके तो इस प्रोसेस को बहुत जल्दी जल्दी कीजिए। अगर आपने जल्दी जल्दी नहीं किया तो हेयर तुरंत ड्राई हो जाएंगे और उसके बाद eggs को बाहर निकालना बहुत मुश्किल हो जाएगा। तो कोशिश करें आप इस प्रोसेस को बहुत फास्ट करने की। सो I hope आज का वीडियो आपको बहुत पसंद आया है। अगर वीडियो पसंद आया है और आप भी इस प्रॉब्लम को फेस कर रहे हो तो जल्दी जल्दी इस cream को परचेस कीजिए। परचेस करके तुरंत इसे अप्लाई कीजिए और रिजल्ट मेरे साथ मेरे कमेंट सेक्शन में आकर मुझे ज़रूर बताइए। हो सके तो मुझे इंस्टाग्राम पे भी फॉलो कर सकते हैं। इंस्टाग्राम का आईडी जो है मैं स्क्रीन पे मेंशन कर दूंगी, आप देख सकते हो। और जितना हो सके उतना शेयर कीजिए, क्योंकि काफ़ी पेरेंट्स ऐसे होते हैं जो इस प्रॉब्लम को फेस कर रहे होते हैं पर उनके पास कोई सॉल्यूशन नहीं होता है। बहुत सारे होममेड सॉल्यूशन अप्लाई करने के बाद भी ये जो lice वाली प्रॉब्लम है ना, वो बिल्कुल ख़त्म नहीं होती है। तो आप कोशिश करें उसे शेयर करने की, जितना शेयर करेंगे ये उतना उनके बहुत सारे पेरेंट्स के पास पहुंचेगा और उनको भी बहुत ज़्यादा इस प्रॉब्लम से छुटकारा मिलेगा।